इस लेक्चर में मैं आपको कुछ ऐसी रिसोर्सेज, कुछ ऐसे प्लेटफॉर्म्स बताऊंगा जहां से आप अपने एसेट्स हासिल कर सकते हैं। एसेट्स से मेरी मुराद उसमें वीडियो भी हो सकती है, उसमें ऑडियो भी हो सकती है, उसमें इमेजेस भी हो सकती हैं, और उसके साथ साथ आपके पास कोई भी टेम्पलेट बेस्ड, कोई ट्रांजिशंस, मोशन ग्राफिक्स के लिए कोई चीज़, इस तरह से एलिमेंट्स आप डिफरेंट डाउनलोड कर सकते हैं। नॉर्मली तो ये वेबसाइट्स हैं, इनमें से कुछ ऐसी हैं जो कि थ्रू आउट थ्रूली पेड हैं, आपको वहाँ पर पैसे देने पड़ते हैं और उसके बाद आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। कुछ ऐसी वेबसाइट्स हैं जो कि टोटली फ्री हैं और कुछ ऐसी वेबसाइट्स जो कि ज़्यादातर मुझे लगता है यही हैं जिसमें मिक्स आपके पास चीज़ें हैं जो कि प्रीमियम कहलाती हैं, जिसमें आप पेड भी चीज़ें ख़रीद सकते हैं और उसके अलावा कुछ फ्री चीज़ें भी डाउनलोड कर सकते हैं। पेड से हमें लगता है कि शायद कोई बहुत ज़्यादा पैसे आपको ख़र्च करने हों और आपको ये हो कि मैं तो ख़ुद अर्निंग के लिए सारी चीज़ें कर रहा हूँ और मुझे पे करना पड़े वेबसाइट्स को। तो मैं आपको ये बता दूँ कि ये जो जितने भी प्लेटफॉर्म्स हैं, कुछ वेबसाइट्स हैं जो मैं आपको अभी आगे जाके बताऊँगा, बेशक वो पेड क्यों ना हो, लेकिन मुझे लगता है कि उनका जो पेमेंट ये बहुत ज़्यादा भी नहीं है और दूसरी बात यह है कि वो वर्थ करती हैं इस चीज़ को कि आप उनको पे करें। आपको बेतहाशा फ्री एसेट्स मिल जाते हैं, आपको videos, audios, sound effects, template, After Effect की, प्रीमियर की, इतनी ज़बरदस्त चीज़ें मिल जाती हैं कि आपके काम में एक वाज़ेह डिफरेंस आपको ख़ुद नज़र आएगा आपकी आउटपुट में। मैं आपको बताता चलूँ, सबसे पहले मेरे पास कुछ ऐसी वेबसाइट्स हैं जो कि टोटली पेड हैं। उसमें मेरे पास सबसे पहले है शटर स्टॉक। यहाँ पर आप जाके बहुत ज़्यादा स्टॉक फुटेज ले सकते हैं, स्टॉक इमेजेस ले सकते हैं और ये बहुत फेमस वेबसाइट है, लेकिन ये थोड़ी सी एक्सपेंसिव है। इसके बाद मेरे पास एनवाटो एलिमेंट्स के नाम से भी एक वेबसाइट है जहाँ पर आप जाके मंथली, ईयरली मेंबरशिप भी हासिल कर सकते हैं। और आपके पास अगर आप कोई वीडियोस बनाना चाहते हैं जिसमें आपको बहुत ज़्यादा स्टॉक फुटेज चाहिए, आपको हर कैटेगरी का, आपको हर इमोशंस, हर फील का आपको बहुत डिटेल में स्टॉक फुटेज मिल जाएगा। उसके अलावा आपको म्यूज़िक फाइल्स मिल जाएंगी, आपने कोई बैकग्राउंड म्यूज़िक यूज़ करना है, आपको साउंड इफ़ेक्ट्स मिल जाएंगे, आपको इमेजेस मिल जाएंगी और जैसे कि मैंने पहले बताया टेम्पलेट बेस्ड चीज़ें भी आपको उस पर मिल जाएंगी। और इनके अलावा मैं आपको कुछ वेबसाइट्स ऐसी भी बता देता हूँ जिसमें आपके पास दोनों ऑप्शन मौजूद हैं, जिसमें कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो फ्री हैं और कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिसके लिए आपको पे करना होगा। वो ऑब्वियस सी बात हो जाती है कि जो चीज़ें फ्री वाली होंगी तो शायद वो इतनी बेहतरीन ना हो जितनी वो पेड वाली होंगी, लेकिन फिर भी एज अ बिगिनर मैं आपको रिकमेंड करूँगा आप जो फ्री वाली चीज़ें हैं उनको डाउनलोड करें। मैं भी आपको सिर्फ वहाँ पर एक अकाउंट बनाना हो और उस अकाउंट के बाद आप वहाँ से वो फ्री चीज़ें डाउनलोड कर सकते हैं।
सबसे पहले मेरे पास इसमें है मोशन अरे, मोशन अरे डॉट कॉम। काफ़ी फेमस वेबसाइट है और बहुत सारे डिजिटल मीडियम्स, इवन के ब्रॉडकास्ट मीडियम भी इसको यूज़ कर रहे हैं। इसमें भी आपके पास स्टॉक भी मौजूद है, आपके पास बेतहाशा टेम्पलेट्स मौजूद हैं और आप जब इसको एक दफ़ा एक्सप्लोर करेंगे, एक दफ़ा इसको ओवरऑल स्क्रॉल करेंगे तो आप देख सकते हैं कि आपके पास कितनी स्टाइलाइज किस्म की चीज़ें हैं और आप अपने एडिट को किस तरह से ज़बरदस्त चेंज कर सकते हैं। सेकंड मेरे पास जो नाम है वो मिक्स किट के नाम से है, मिक्स किट डॉट कॉम, और एक और वेबसाइट जो है स्टोरी ब्लॉक्स डॉट कॉम। तो ये पार्शली मतलब आप इसको फ्रीमियम कह सकते हैं कि कुछ इसमें पेड हैं, कुछ इसमें आपको फ्री चीज़ें मिल जाएंगी। थोड़ी सी बात करते हैं अगर हम खाली म्यूज़िक की या फिर साउंड की, क्योंकि अगर आप अपनी प्रोडक्शन कर रहे हो, आपका अपना कुछ आपने ख़ुद फिल्म किया है या फिर किसी का भी कोई प्रोजेक्ट है जिसको आपने वो शूट बेस्ड चीज़ है, तो उसमें ज़्यादा से ज़्यादा आपको जो चीज़ें रिक्वायर होती हैं अदर देन एनिमेशंस या कोई टेम्पलेट बेस्ड चीज़ ट्रांजिशंस, तो वो मेजर रिक्वायरमेंट होती है आपको बैकग्राउंड स्कोर की, म्यूज़िक की या फिर और फर्दर साउंड इफेक्ट्स की। एपिडेमिक साउंड पेड वेबसाइट है, लेकिन इसमें आपको बेतहाशा ट्रैक्स मिल जाएंगे, बहुत अच्छे ट्रैक्स मिल जाएंगे। इसके अलावा अगर आप बिल्कुल यूट्यूब की लाइब्रेरी भी देखते हैं तो यूट्यूब की अपनी लाइब्रेरी मौजूद है जहाँ पर आपको बहुत सारे साउंड, बहुत सारे इफ़ेक्ट्स वगैरह मिल जाएंगे। तो इन सब वेबसाइट्स के अलावा जितने भी मैंने नाम लिए, आपके पास और भी बेतहाशा ऑप्शंस मौजूद हैं। जितने मैंने नाम लिए आप इनको भी सर्च करें, इनको एक्सप्लोर करें, इनको गूगल करें और इसके अलावा आपको हो सकता है और भी ऐसी बेहतरीन वेबसाइट्स मिल जाएं जहां से आप स्टॉक डाउनलोड कर सकते हैं। ये जो नाम मैंने आपको लिए हैं ये थोड़ी सी ज़रा मेन स्ट्रीम पर हैं और मुझे लगता है वक्त के साथ साथ और भी ऐसे प्लेटफॉर्म्स, ऐसी वेबसाइट्स डेवलप होती जाएंगी। एक नाम पिक्सल बड़ा इंपॉर्टेंट मुझे समझता हूँ कि फ्री के लिए है कि उसमें आपको बहुत सारी चीज़ें इस तरह की मिल जाती हैं जो आप स्टॉक फुटेज, वीडियो या फिर ऑडियो आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। उसमें कुछ फ्री भी हैं और जो दूसरी कैटेगरी है उसमें वो ये है आपको क्रेडिट देना होता है। मतलब एक आर्टिस्ट अपनी प्रमोशन के लिए आपको अपनी फुटेज यूज़ करने के लिए फ्री में देता है, लेकिन आपको कहीं पर आप यूज़ करेंगे तो आपको उसको मेंशन करना पड़ेगा, मे बी क्रेडिट्स में, डिस्क्रिप्शन में, डिटेल में कि आपने ये फुटेज फलां रिसोर्स से यूज़ की है। तो ये भी एक अच्छा तरीका है कि आप फ्री में उसको यूज़ कर लेते हैं और आपने सिर्फ बदले में क्रेडिट उसको देना है। इस तरह की जितनी भी वेबसाइट्स हैं आप इनको सर्च करें, आप इनको एक्सप्लोर करें। मैं रिकमेंड करूंगा कि आप प्रोफेशनली अगर फील्ड में काम करना शुरू हो जाएं, प्रॉपरली अर्न करना शुरू हो जाएं, तो आप इनकी मेंबरशिप बाकायदा हासिल करें। आप इसको मंथली में भी आपके पास ऑप्शंस होती हैं, कुछ आपके पास ईयरली भी होती हैं, जो कि आपको थोड़ा सा सस्ता पड़ता है। बहुत हेल्पफुल रह सकती हैं ये आपके लिए, आपके काम में, आपकी आउटपुट में बड़ा मेजर डिफरेंस आ सकता है और इनको आप एक्सप्लोर कीजिएगा। बाकी नेक्स्ट लेक्चर में हम मज़ीद कुछ और चीज़ों के ऊपर बात करेंगे।